नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो बच्चों, अगर आप 2024 में सीयूईटी को क्रैक करके अपनी ड्रीम सेंट्रल यूनिवर्सिटी से बीए, बीएससी, बीसीए, बीफार्मा, बीटेक इन कोर्सेज में डिग्री प्राप्त करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि CUET 2024 में डोमेन फिजिक्स के सिलेबस के ऊपर क्या आपको पढ़ना है और कैसे तैयारी करके अपनी ड्रीम सेंट्रल यूनिवर्सिटी से पढ़ने का सपना आप साकार करेंगे बच्चे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे फिजिक्स डोमेन के सिलेबस के ऊपर। ठीक है, तो हम लोग बात करें बच्चे, ठीक है, कि चैप्टर्स कौन-कौन फिजिक्स के अंदर आपको पढ़ने हैं। जैसा कि आपको पता है कि सीयूईटी के सिलेबस में केवल क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे अगर फिजिक्स डोमेन का सिलेबस हो जाएगा तो एनसीईआरटी में जितना क्लास ट्वेल्थ है बच्चे उतना ही आपको CUET 2024 में देना पड़ेगा। ठीक है, जैसे अगर हम लोग चैप्टर वाइज बात करें तो इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड हो गया, ठीक है, पोटेंशियल और कैपेसिटर हो गया बच्चे, करंट इलेक्ट्रिसिटी हो गया, magnetic effect of current and magnetism हो गया, मैग्नेटिज्म और मैटर हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हो गया, अल्टरनेटिंग करंट हो गया और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। ये है पार्ट वन के चैप्टर्स। पार्ट टू के चैप्टर्स की बात करें तो रे ऑप्टिक्स हो गया, वेव ऑप्टिक्स हो गया, डुअल नेचर हो गया, न्यूक्लियाई हो गया, रेडियो एक्टिविटी हो गया, एटॉमिक स्ट्रक्चर हो गया, लॉजिक गेट हो गया और कम्युनिकेशन सिस्टम। ठीक है, ये जो है पूरा CUET 2024 के लिए फिजिक्स डोमेन का सिलेबस है। ध्यान में रखिएगा, एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ में कम्युनिकेशन सिस्टम आपको नहीं मिलेगा, लेकिन सीयूईटी के सिलेबस में जो है कम्युनिकेशन सिस्टम इंक्लूडेड है। इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 2023 में भी पूछे गए हैं, 2022 में भी पूछे गए हैं बच्चे, इसलिए कम्युनिकेशन सिस्टम को भी आपको पढ़ना पड़ेगा सीयूईटी के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं। ठीक है, अब हम लोग आगे बात करेंगे कि जो आपके 2023 में पेपर हुए हैं, जो आपके 2022 में पेपर हुए हैं, उसके एनालिसिस के ऊपर। ठीक है, कि हर एक चैप्टर वाइज, हर एक स्लॉट वाइज कितने क्वेश्चन जो है हर एक चैप्टर से आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड से, तो स्लॉट वन में 30 मई को दो क्वेश्चन, ठीक है, स्लॉट वन में 10 जून को चार क्वेश्चन, स्लॉट टू में 30 मई को दो क्वेश्चन, स्लॉट टू में 31 मई को चार क्वेश्चन, फिर चार क्वेश्चन, छह क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन। स्लॉट थ्री में 11 जून को, 11 जून को स्लॉट थ्री में पांच क्वेश्चन। ठीक है, तो ये पूरा बच्चे एनालिसिस है 2023 के पेपर का। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं बच्चे। इसके अलावा जो है कमेंट बॉक्स में हमारा, ठीक है, ऐप का लिंक होगा, वहां से ऐप को डाउनलोड करके, ठीक है, पीडीएफ के रूप में जो है ऐप पर अवेलेबल होगा, वहां से भी जो है आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकेंगे बच्चे। ठीक है, ये पूरा इतने चैप्टर्स का है, आगे आपको और चैप्टर्स के मिल जाएंगे। ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का, सेमीकंडक्टर का, मैग्नेटिज्म मैटर का, dual nature, nuclei, radioactivity, atomic structure, logic gate, communication, ये पूरा जो है स्लॉट वाइज 2023 के पेपर का एनालिसिस है बच्चा। ठीक है, अब 2023।
के पेपर का एनालिसिस है। अब इसके बाद हमने जो है 2022 के भी पेपर का एनालिसिस आपको दिखा दिया है, ठीक है। यहाँ पे 2022 के पेपर का भी एनालिसिस, जैसे इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड का, ठीक है, पांच स्लॉट वन में 5 अगस्त को 3 क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन, 1 क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन, ऐसे जो है पूरा एनालिसिस यहाँ पे करके आपके सामने दिखाया गया बच्चे। तो मेनली ये एनालिसिस हम आपको क्यों दिखा रहे हैं बच्चे, कि चैप्टर को पढ़ने से पहले आपके चैप्टर्स के इंपॉर्टेंस के बारे में पता चल जाए। जैसे मान लीजिए आप क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स की बुक उठाएं, आपको पढ़ना है इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड, तो जैसे ही आप इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड चैप्टर को पढ़ने उठाएं, तुरंत आपके माइंड में पड़ जाएगा कि ये चैप्टर तो इंपॉर्टेंट है, इससे 2023 में भर भर के क्वेश्चन पूछे गए हैं और 2022 में भी भर भर के क्वेश्चन पूछे गए थे। मतलब कि इस चैप्टर को आपको अच्छे तरीके से पढ़ना है। आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि आपको किस चैप्टर के ऊपर कितना ज्यादा वर्क करने की जरूरत है, कितना ज्यादा उस चैप्टर के ऊपर टाइम देने की जरूरत है। जितना ज्यादा नंबर ऑफ द क्वेश्चन उस चैप्टर से अगर पूछे जा रहे हैं, मतलब वो चैप्टर उतना ही ज्यादा आपके सीयूईटी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहां से एनालिसिस का मतलब है कि आपको चैप्टर्स के इंपॉर्टेंस के बारे में जो है एग्जैक्ट पता चल पाए, ठीक है। तो इसलिए 2023 और 2022 दोनों के पेपर का एनालिसिस है बच्चे। अब एनालिसिस करने के बाद हम आपको बताएंगे कि हर एक यूनिट में उस चैप्टर के अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है। जैसे इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड हो गया, तो इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड चैप्टर के अंदर आपको क्या-क्या और टॉपिक्स पढ़ना है उनके बारे में बात करेंगे। और इसके अलावा मैं आपको क्वेश्चंस भी दिखाऊंगा कि किस टाइप के क्वेश्चन जो है आपको सीयूईटी में पूछे जा रहे हैं। जैसे अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड के लिए, तो इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड में आपको क्या-क्या टॉपिक पढ़ने हैं। जैसे इलेक्ट्रिक चार्ज हो गया, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज हो गया, कूलॉम का लॉ हो गया, फिर force between two point charge हो गया, फोर्स बिटवीन मल्टीपल चार्ज हो गया, सुपरपोजिशन का प्रिंसिपल हो गया बच्चे, कंटिन्यूअस चार्ज सिस्टम, ठीक है। उसके बाद जो है इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया, electric field due to point charge हो गया, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हो गया, इलेक्ट्रिक डाइपोल्स हो गया, electric field due to dipoles हो गया, torque on a dipole in uniform electric field हो गया, इलेक्ट्रिक फ्लक्स हो गया, स्टेटमेंट ऑफ गॉस थ्योरम हो गया, गॉस थ्योरम का एप्लीकेशन, ये सब पढ़ना। फिर electric field due to shell पढ़ना है, ठीक है। तो ये पूरा इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड के अंदर पढ़ना था। आगे हम लोग बात करेंगे पोटेंशियल और कैपेसिटर के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। पोटेंशियल पढ़ना है, पोटेंशियल डिफरेंस पढ़ना है, potential due to point charge पढ़ना है, डाइपोल पढ़ना है, system of charge, equipotential surface के बारे में पढ़ना है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी पढ़ना है, electric potential energy of a system of two point charge, ठीक है, आप dipole in an electrostatic field हो गया, कंडक्टर्स इंसुलेटर के बारे में पढ़ना है, ठीक है, free charge bound charge inside conductors पढ़ना है, डाइइलेक्ट्रिक पढ़ना है, ठीक है, electric polarisation, capacitors and capacitance, ठीक है, combination of capacitors series and parallel. उसके बाद क्या हो गया, capacitance of parallel plate capacitor हो गया, और पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के अंदर अगर डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल भर दिया जाए तो क्या कैपेसिटेंस होगी, ये पढ़ना है बच्चे। उसके बाद एनर्जी स्टोर इन कैपेसिटर पढ़ना है, ठीक है, ये हो गया कैपेसिटेंस के अंदर, ठीक है। अब किस टाइप के क्वेश्चंस इनसे पूछे गए हैं, ये क्वेश्चंस है उस टाइप के बच्चे, ठीक है। आगे हम लोग बात करेंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी में। देखिए करंट इलेक्ट्रिसिटी में क्या पढ़ना है बच्चे, इलेक्ट्रिक करंट हो गया, flow of electric charge in metallic conductor हो गया, ड्रिफ्ट वेलोसिटी हो गया, मोबिलिटी हो गया, ठीक है, मोबिलिटी का जो है करंट के साथ रिलेशन, जिसको बीना फार्मूला बोलते हैं, ठीक है, ओम्स लॉ हो गया, बीआई कैरेक्टरिस्टिक हो गया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी एंड पावर हो गया बच्चे, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी और कंडक्टिविटी हो गया, टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टेंस हो गया, potential difference and EMF of cell हो गया, और कॉम्बिनेशन ऑफ सेल हो गया बच्चे, combination of cell in series and parallel हो गया। उसके बाद किरचॉफ का नियम और किरचॉफ के नियम का एप्लीकेशन हो गया, ठीक है। तो ये चीजें जो है आपको किसमें पढ़नी है बच्चे, करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़नी है, ठीक है। आगे की यूनिट की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन जो है आपके करंट इलेक्ट्रिसिटी से पूछे गए हैं, ठीक है। चलिए अब आगे हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर फोर मूविंग चार्ज और मैग्नेटिज्म के ऊपर, ठीक है, कि मूविंग चार्ज और मैग्नेटिज्म में आपके क्या क्या पढ़ना है, ठीक है, concept of magnetic field, Biot Savart का नियम, एम्पियर्स लॉ, ठीक है, स्टेट सोलेनाइड के बारे में पढ़ना है, force on a current carrying conductor हो गया, ठीक है, और अगर दो करंट कैरिंग कंडक्टर है तो उनके बीच में कितना फोर्स लगेगा, फिर टार्क के बारे में पढ़ना है, ठीक है, फिर मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर के बारे में पढ़ना है, उसकी करंट सेंसिटिविटी, वोल्टेज सेंसिटिविटी और गैल्वेनोमीटर को कैसे अमीटर में और कैसे वोल्ट मीटर में कन्वर्जन करना है, कन्वर्जन भी यहीं पे आपको पढ़ना है। आगे चलते हैं बच्चे, ये इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वो क्वेश्चंस, ठीक है। मैग्नेटिज्म और मैटर में देखिए क्या हो गया, बार मैग्नेट हो गया, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी हो गया, टॉर्क के बारे में हो गया, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल हो गया, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस के बारे में पढ़ना है, मैग्नेटाइजेशन ऑफ मटेरियल्स हो गया, ठीक है। तो ये चीजें यहीं पे आपको क्यूरी टेम्परेचर के बारे में पढ़ना होगा, effect of temperature and magnetic properties, यहीं पे क्यूरी टेम्परेचर और क्यूरी लॉ के बारे में आपको बताया जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बच्चे और आगे बात करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के ऊपर, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में देखिए आपको, आपको क्या क्या चीजें पढ़नी है, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हो गया, फिर फैराडे का लॉ हो गया, ठीक है, इंड्यूस्ड ईएमएफ एंड करंट हो गया, फिर लेंज का लॉ हो गया, फिर सेल्फ एंड म्यूचुअल इंडक्टेंस हो गया। तो ये आपको चीजें जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में पढ़नी है, ठीक है। ये अल्टरनेटिंग करंट हो गया बच्चे, ठीक है, पीक आरएमएस, ठीक है, एलसीआर हो गया, रेजोनेंस हो गया, पावर हो गया, ठीक है, पावर फैक्टर हो गया, वाटलेस करंट्स हो गया, एसी जनरेटर हो गया, ट्रांसफार्मर, ये दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से भर भर के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। ट्रांसफार्मर, ठीक है, म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पे वर्क करता है बच्चे, ठीक है। तो ये पूरा जो है चैप्टर्स हो गया, और चैप्टर्स के अंदर क्या क्या सब टॉपिक्स पढ़ने हैं वो मैंने आपको बता दिया। ये आपका है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्ट, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अंदर देख लीजिएगा क्या क्या चीजें आपको पढ़नी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हर एक चैप्टर के अंदर आपको क्या क्या टॉपिक्स पढ़ने हैं वो मैंने आपको अच्छे तरीके से जो है यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। और इसके अलावा ये पूरा पीडीएफ के फॉर्म में जो है आपको ऐप पे मिल जाएगा, ठीक है। आप ऐप डाउनलोड करिए, वहां से पीडीएफ के फॉर्म में ये मिल जाएगा, वहां से पीडीएफ डाउनलोड करके आप अच्छे तरीके से चीजों को देख सकते हैं, ठीक है। रे ऑप्टिक्स हो गया, फिर वेव ऑप्टिक्स हो गया बच्चे, ठीक है। वेव ऑप्टिक्स में ये चीजें पढ़ने हैं, ठीक है। वेव फ्रंट हाइगन्स प्रिंसिपल हो गया, रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन हो गया, ठीक है, कोहेरेंट सोर्स हो गया, डिफ्रैक्शन पढ़ना है, विड्थ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा होगा, यहीं पे हम लोग वाई डी एस ई प्रिंसिपल के बारे में बात करेंगे, Young double slit experiment, diffraction due to one slits बात करेंगे बच्चे, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये सब टॉपिक्स हैं, ठीक है। वेव ऑप्टिक्स हो गया बच्चे, अब किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो देखिए। फिर डुअल नेचर, यहाँ से आपको मॉडर्न फिजिक्स का सिलेबस हो गया, डुअल नेचर हो गया। अब डुअल नेचर में देखिए इतनी चीजें आपको जो है पढ़नी है, ठीक है। डी ब्रॉगली रिलेशन हो गया, एटम्स में आपको ये ये टॉपिक्स बच्चे पढ़नी है, न्यूक्लियाई में ये चीजें पढ़नी है बच्चे, ठीक है। सेमीकंडक्टर और डिवाइसेस में ये चीजें पढ़नी है, ठीक। और इसके बाद क्या हो गया बच्चे, सेमीकंडक्टर और डिवाइसेस में ही आपको जो है मैं लॉजिक गेट भी आपको पढ़ाने वाला हूँ। तो ये यहाँ पे बातें हो गई बच्चे, ठीक है, कि क्या क्या पढ़ना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि कैसे पढ़ना है। तो कैसे पढ़ना है बच्चे, इसके लिए भी आपको टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि Basic Siksha आपके लिए लेकर के आई है बच्चे Vardaan batch phase one, Vardaan batch phase one, ठीक है। इस Vardaan batch phase one complete preparation batch है बच्चे 2024 के लिए, BA, BSc, BCom, BA LLB courses के लिए, ठीक है। इसके अलावा अगर आप बीसीए, बी फार्मा करना चाहते हैं तो भी इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इस बैच के फीचर्स क्या क्या है बच्चे कि यहाँ पे जो है लाइव डिटेल थ्योरी क्लासेस दी जाएंगी, ठीक है। उसके बाद क्लास नोट्स पीडीएफ दिए जाएंगे, chapter wise NTA based test रहेगा, weekly test based on NTA pattern, ठीक है। Chapter wise practice set with solution bilingual रहेगा, याद रखिएगा ये जो सोल्यूशन दिए जाएंगे वो बाइलिंगुअल रहेंगे, ठीक है। CUET 2023 के ऑल पेपर का वीडियो सोल्यूशन, 2023 में जो सीयूईटी का एग्जाम हुआ बच्चे, उस सभी पेपर्स का जो है वीडियो सोल्यूशन आपको दिया जाएगा और पूरा फॉर्म फिलिंग सपोर्ट से लेकर के, ठीक है, काउंसलिंग तक जो है पूरा आपको सपोर्ट दिया जाएगा, ठीक है। और ध्यान से सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है बच्चे कि यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम की सेपरेट क्लासेस चलेंगे, मतलब हिंदी वाले बच्चों को इंग्लिश से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और इंग्लिश वाले बच्चों को हिंदी से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, दोनों के सेपरेट बैचेस जो है यहाँ पे चलेंगे। और पूरे ऑल इंडिया में सीयूईटी के लिए मात्र ऐसा एक बैच है जहां पे सेपरेट मीडियम में जो है यहाँ पे क्लासेस चलती है बच्चे। और इस कोर्स की प्राइस कितनी है बच्चे, तीन हजार रुपए है, लेकिन तीन हजार रुपए तो हैं, लेकिन अभी जो है आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हो पांच सितंबर से पहले तो सभी कोर्सेज पे ये वरदान कोड है बच्चे, इस वरदान कोड को अप्लाई करने पे सभी कोर्सेज पे आपको पांच सौ रुपए की छूट मिलेगी, ठीक है। पांच सौ रुपए के बच्चे क्या मिलेगी, छूट मिलेगी। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो अभी से जाकर के, ठीक है, प्ले स्टोर से Basic Siksha ऐप को डाउनलोड करिए और डाउनलोड करके बच्चे कोर्स को परचेस करिए और अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। पांच सितंबर से जो है इस की क्लासेस जो है रनिंग करनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है बच्चे। तो ये पूरा सिलेबस हो गया, क्या हुआ कैसे पढ़े पूरा एग्जैक्ट मैंने आपको बता दिया है, ठीक है बच्चे। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए बच्चे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।